नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में कक्षा 7 की गणित की Exercise 7F और उसके प्रश्न नंबर 6 और 7 के बारे में जानेंगे, जो कि चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज से संबंधित है। तो चलते हैं दोस्तों, शुरू करते हैं। तो प्रश्न नंबर 6 मेरा इस प्रकार से है कि रुपये 5000 के 8% वार्षिक ब्याज की दर से 3 वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज व साधारण ब्याज में अंतर ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे कि हमें क्या दिया गया है। तो सबसे पहले हमें दिया गया है मूलधन, जो कि है मेरा 5000 रुपये। उसके बाद दर दी गई है जो कि है 8%, और समय दिया गया है मेरा 3 वर्ष, जो कि एक एक करके हम तीनों साल का अलग अलग निकालेंगे। अब हम निकालेंगे पहले वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज, जो कि मेरा साधारण ब्याज के बराबर होगा, और उसको हम उसी सूत्र से लगाएंगे, मूलधन गुणे दर गुणे समय और इसके बटे में 100। तो मेरा मूलधन दिया गया है, 5000 और दर दी गई है 8% और समय जो कि 1 साल के लिए है तो 1 और नीचे बटे हो गया 100। 2 जीरो से 2 जीरो कैंसिल हो गए। 50 का 8 में गुणा कर देंगे, यानी 5 का 8 में 5 अट्ठे 40, और ये जो एक जीरो है वो आगे आ गया। इसका मतलब 400 रुपये आ गया मेरा पहले साल के लिए ब्याज। ये हो गया फर्स्ट ईयर का। अब इसके बाद हम लोग निकालेंगे दूसरे वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज, और इसको भी हम उसी सूत्र से लगाएंगे, मूलधन गुणे दर गुणे समय और बटे 100। अब हम यहाँ पर थोड़ा सा हमने एक लाइन कम कर दिया है। मूलधन मेरा पहले था 5000 रुपये, जैसा कि आपको पता है। अब क्या हुआ कि ये 400 रुपये जो है इसमें बढ़ गया है ब्याज, तो अब मूलधन मेरा हो जाएगा 5000 और प्लस 400 और गुणे दर मेरा वही 8% और समय मेरा वही 1 वर्ष बटे 100। तो यहाँ पे मेरा मूलधन जो है हो गया 5400 गुणे 8 बटे 100, एक का गुणा हो जाएगा वो एक ही रहेगा। अब हम इसको निकाल लेंगे तो 54 का 8 में गुणा कर देंगे तो 8 चौको 32, हासिल लगा 3, 8 पंचे 40 और 3 43, तो 432 रुपये आ गया ब्याज दूसरी साल का।
अब हम लोग इसी प्रक्रिया को तीसरे वर्ष के लिए भी करेंगे और उसी सूत्र से मूलधन गुणे दर गुणे समय और बटे 100। यहाँ पे फिर से हमें एक बात ध्यान देनी है, सॉरी 1000 हो गया, तो यहाँ पे हमें उसी बात को ध्यान देना है। पहली साल था 5000, दूसरी साल ब्याज हो गया था 400 रुपये और तीसरी साल अभी अभी हमने निकाला है 432 रुपये। ये देखें आप, पहली साल था 400 रुपये, दूसरी साल 432 रुपये। तो इन दोनों को हम लोग इसमें जो है ऐड कर देंगे, 432। ये हो गया मेरा मूलधन और दर मेरा वही 8% और समय हो गया वही 1 साल के लिए और बटे में आ जाएगा 100। इन तीनों को हम लोग जोड़ के लिख देंगे तो 2 0 0 यानी 2, 3 0 0 यानी 3, 4 और 4 हो गया 8 और 0 और 5, 5832 रुपये गुणे 8 बटे 100। गुणा कर दीजिए इसको सिंपल से, तो 8 दूनी 16, हासिल लगा 1, 8 तिया 24 और 1 25, हासिल लगा 2, 8 अट्ठे 64 और 2 66, हासिल लगा 6, 8 5 40 और 6 46 और बटे में है 100। ठीक है, अब हम क्या करेंगे कि ये जो नीचे वाले दो जीरो हैं इनको हम जब कैंसिल करेंगे तो ऊपर दो अंक बाद दशमलव आ जाएगा, तो ये मेरा हो जाएगा 466.56 रुपये। ये आ गया मेरा किस साल के लिए, तीसरे साल के लिए, थर्ड ईयर। अब हम निकालेंगे टोटल जो मेरा चक्रवृद्धि ब्याज आया, तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे 3 वर्ष का कुल चक्रवृद्धि ब्याज, और ये मेरा हो जाएगा, पहले साल 400 रुपये आया था, दूसरी साल 432 था और तीसरी वर्ष 466.56। तीनों को हम जोड़ देंगे तो .56 इधर हो गया 6 2 8 और 0 8 हो गया, 6 3 9 हो गया और फिर 4 8 4 3 12, 1298 रुपये 56 पैसे। ये मेरा आ गया 3 वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज। अब हम लोग निकालेंगे 3 वर्ष का साधारण ब्याज। 3 वर्ष का साधारण बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय और बटे 100।
तो मूलधन मेरा था 5000 रुपये और दर मेरी 8% थी, समय एक साथ 3 वर्ष बटे 100। अगर हम साधारण ब्याज से निकालते तो सीधा एक लाइन में प्रश्न सॉल्व हो जाता, तो दोनों जीरो से दोनों जीरो कट गए। अब 5 अट्ठे 40 और 40 तिया 120 और एक जीरो आगे हो गया, तो ये हो गया 1200 रुपये मेरा साधारण ब्याज आ गया। अब जो प्रश्न हमसे पूछ रहा है कि चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर, तो दोनों का हम लोग तुरंत निकाल देंगे अंतर। तो दोनों को हम घटा देंगे। चक्रवृद्धि ब्याज आया था 1298.56 और साधारण ब्याज है मेरा 1200, दोनों को हम घटा देंगे तो मेरा आएगा 98.56 रुपये। यही मेरा आंसर आ गया। दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोग इसको समझ गए होंगे। अब चलते हैं अगले प्रश्न यानी प्रश्न नंबर 7 पे। तो प्रश्न नंबर 7 मेरा इस प्रकार से है कि अब्दुल ने बैंक की बचत खाता में 1500 रुपये जमा किए, 2 वर्ष बाद उसे कुल कितने रुपए ब्याज में मिलेंगे यदि बैंक 4% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज देता हो। तो सबसे पहला काम हम वही करेंगे कि हम ये देखेंगे कि हमें क्या क्या दिया गया है। तो यहाँ पे हमें दिया है मूलधन जो कि है 1500 रुपये, उसके बाद दर मेरी दी गई है 4%, समय है 2 वर्ष जिसको कि हम एक एक करके निकालेंगे। दोस्तों फिर से एक बार आपको याद दिला दें कि चक्रवृद्धि ब्याज निकालने के 3 तरीके हैं, उसमें से अभी हम लोग पहले तरीके से इसको हल लगा रहे हैं और उसमें हम जो है सबसे पहले हम निकालेंगे पहले वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज। तो पहले चक्रवृद्धि ब्याज बराबर साधारण ब्याज का सूत्र लगेगा, क्योंकि पहले वर्ष चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज एक ही होता है, मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे 100। और यहाँ पर मूलधन है मेरा 1500 रुपये, दर है 4%, समय हम अभी 1 साल के लिए निकालेंगे, 2 जीरो से 2 जीरो कट गए, 15 चौको आ गया 60 और ये 60 रुपये आ गया मेरा पहले वर्ष के लिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो बहुत अच्छे से समझना है या गणित बिल्कुल अच्छे से समझना है तो मेरे जो पिछले वीडियो हैं प्लेलिस्ट में जाके उनको भी देखिएगा और आगे आने वाले वीडियो जो हैं उनको भी आप कंटिन्यूअस देखें, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। और उसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लें, जिससे हर वीडियो आपको तुरंत मिल जाए। अब दोस्तों देखते हैं दूसरे वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज। और इसमें भी हम वही सूत्र लगाएंगे, मूलधन गुणे दर गुणे समय बटे 100। ये जो तरीका है ये साधारण ब्याज के सूत्र से हम इसको लगाते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों मूलधन मेरा बदल जाएगा, 1500 रुपये पहली वर्ष था, 60 रुपये और हो गया तो 60 रुपये इसमें जुड़ जाएगा। दर मेरा वही रहेगा, समय अब दूसरे वर्ष के लिए हो गया तो समय भी एक साल हो जाएगा। अब 1500 में 60 जोड़ दिए तो ये हो जाएगा 1560 रुपये गुणे 4, एक का गुणा करेंगे तो वही संख्या रहेगी, 1 0 से 1 0 कट गया। अब 6 चौको 24 हासिल लगा 2, 5 चौको 20 और 2 22 हासिल लगा 2, 4 एकम 4 और 2 6, तो ये हो गया 624 रुपये। और इसमें भाग देंगे हम 10 का, तो ये 0 हटेगा तो ऊपर दशमलव लग जाएगा, तो ये मेरा आ जाएगा 62.4 रुपये। ये हो गया दूसरे साल के लिए। अब कुल चक्रवृद्धि ब्याज मेरा जो है वो आंसर आ जाएगा। तो कुल चक्रवृद्धि ब्याज पहले साल मेरा जो था 60 रुपये, दूसरी साल था 62.4 रुपये, तो दोनों को जोड़ देंगे .4 2 और 6 और 6 हो गया 12, 122.4 रुपये। यही मेरा आंसर आ गया दोस्तों। उम्मीद करते हैं आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।